नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल पर आपका स्वागत है। आज आशिमा महाजन हिंदी लर्निंग चैनल पर लेकर आई है अमोली हिंदी पाठमाला Class 5 के स्टूडेंट्स के लिए चैप्टर 6 शूरवीर। जी हाँ, ये कविता रामधारीसिंह दिनकर जी द्वारा लिखी गई है और इनके द्वारा रचित इस कविता में बताया गया है कि मुश्किलों से हमें कभी भी नहीं घबराना चाहिए। आपकी बुक के कुछ चैप्टर अपलोड हो चुके हैं और प्लेलिस्ट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। चैप्टर 6 के बाद चैप्टर 7 भी आपको मिलेगा, जैसा कि आपने डिमांड की है। शूरवीर पाठ प्रवेश। वीर पुरुष विषम से विषम परिस्थितियों में भी हिम्मत नहीं हारते। जो कौन होते हैं? वीर होते हैं, बहादुर होते हैं। कैसी भी परिस्थिति उनके सामने आ जाए वो कभी नहीं डरते। अपने लक्ष्य की प्राप्ति में वो सफल हो जाते हैं। विघ्नों से टक्कर लेकर, मुसीबतों से टक्कर लेना तो उनका काम है और उनके इरादे इनसे टक्कर लेकर और मजबूत हो जाते हैं। लेकिन जो कायर व्यक्ति होता है वो विपत्ति देखकर घबरा जाता है, डर जाता है और असफल ही होता है। विपत्ति के समय मानव के सच्चे साहस की परीक्षा होती है। कविता पढ़ते हैं। सच है विपत्ति जब आती है, कायर को ही दहलाती है। सूरमा नहीं विचलित होते, क्षण एक नहीं धीरज खोते। विघ्नों को गले लगाते हैं, कांटों में राह बनाते हैं। अब इन पंक्तियों में कवि क्या कहना चाह रहे हैं कि जो भी डरपोक व्यक्ति हैं वो मुश्किलों से कभी नहीं घबराते। क्या बोला है? सच है विपत्ति जब आती है कायर को ही दहलाती है। कि मुसीबत आने पर, विपत्ति क्या होती है? मुसीबत। ये बात बिल्कुल सत्य है कि मुसीबत आने पर कायर व्यक्ति ही घबरा जाते हैं, कायर को ही दहलाती है। सूरमा नहीं विचलित होते, लेकिन जो सूरमा लोग होते हैं, वीर पुरुष जिन्हें शूरवीर कहा गया है, वो अपने कर्तव्य पथ से हटते नहीं हैं। क्षण एक नहीं धीरज खोते, वो एक पल के लिए भी अपना धैर्य, अपना हौसला, अपना विश्वास नहीं छोड़ते। विघ्नों को गले लगाते हैं, कांटों में राह बनाते हैं। वो रास्ते में आने वाली जितनी भी परेशानियां हैं, जितनी भी मुश्किलें हैं, उन्हें हंसते हंसते स्वीकार कर लेते हैं और धैर्यपूर्वक, पूरे धैर्य के साथ उनका मुकाबला करते हुए क्या करते हैं? समाधान ढूंढते हैं, कांटों में राह बनाते हैं। वो मुश्किल रूपी कांटों के बीच से ही अपनी मंजिल के लिए रास्ता बना लेते हैं। यानी कि सारी समस्याओं का हल जो है शूरवीर वीर पुरुष अपने आप स्वयं निकालते हैं और सारी परेशानियों को हंसते हंसते सहते हुए निकालते हैं। ठीक है। है कौन विघ्न ऐसा जग में, टिक सके आदमी के मग में। खम ठोंक ठेलता है जब नर, पर्वत के जाते पांव उखड़। अब यहां पर मग का मतलब क्या होता है? मार्ग। ठीक है। अब यहां पर क्या बताया गया है कि है कौन विघ्न ऐसा जग में, कि इस संसार में ऐसी कौन सी मुसीबत है, ऐसी कौन सी मुश्किल है विघ्नों को गले लगाते हैं, कांटों में राह बनाते हैं। यानी कि संसार में कोई ऐसी मुश्किल नहीं, कोई ऐसा संकट नहीं, ऐसी कोई रुकावट नहीं जो मनुष्य की बुद्धि और बल के सामने टिक सके। तो यहाँ पर ना मनुष्य की बुद्धि की महिमा का गान किया है कवि ने। कवि कहते हैं कि है कौन विघ्न ऐसा जग में टिक सके आदमी के मग में, खम ठोंक ठेलता है जब नर पर्वत के जाते पांव उखड़। कि जो पुरुषार्थी मेहनत करने वाला इंसान होता है, जब अपने उत्साह से, अपनी हिम्मत से आगे बढ़ता है तो क्या करता है, वो पर्वत के जाते पांव उखड़, पहाड़ों के भी पांव जो है वो उसके सामने उखड़ जाते हैं। मनुष्य अपनी मेहनत और बुद्धि के बल पर पहाड़ों को काट कर उसके बीच में क्या बनाता है, रास्ता बना लेता है। मानव जब जोर लगाता है पत्थर पानी बन जाता है। तो यहां बताया है कि मनुष्य जब अपनी योग्यता, अपनी एबिलिटी को दिखाना चाहता है तो मुश्किल से मुश्किल कार्य भी वो क्या कर लेता है, अपने लिए आसान कर लेता है। पत्थर के सामने कठोर बर्फ की जो शिलाएं होती हैं वो भी पिघल जाती हैं और पानी की ठंडी धार बनकर बहने लग जाती हैं। गुण पड़े एक से एक प्रखर है छिपे मानवों के भीतर, मेहंदी में जैसे लाली हो, वर्तिका बीच उजियाली हो, बत्ती जो नहीं जलाता है रोशनी नहीं वह पाता है। अब मनुष्य को अपने गुणों की पहचान भी तो करनी है, उसके अंदर गुण है लेकिन वो कैसे आइडेंटिफाई करे। गुण बड़े एक से एक प्रखर है छिप है छिपे मानवों के भीतर। अब प्रखर मतलब तेज, वर्तिका क्या होती है, वर्तिका मतलब बत्ती। यहां पर बताया क्या गया है कि गुण बड़े एक से एक प्रखर, कि एक साधारण सा इंसान भी होगा ना, उसके अंदर इतने गुण छिपे हुए हैं जैसे मेहंदी में लालिमा और दीपक की बाती में रोशनी छिपी होती है। उजियाली क्या होता है, रोशनी। वर्तिका क्या होता है, बाती, बत्ती। दीपक की बाती में जैसे रोशनी छिपी होती है, मेहंदी में जैसे लालिमा छिपी होती है, वैसे एक साधारण मनुष्य के अंदर उसके गुण छिपे होते हैं। बत्ती जो नहीं जलाता है रोशनी नहीं वह पाता है। लेकिन अब जैसे मेहंदी से लालिमा प्राप्त करने के लिए क्या करना पड़ता है, उसे सिलबट्टे पे पीसना पड़ता है। बाती से रोशनी पाने के लिए क्या करना पड़ता है, उसे जलाना पड़ता है। उसी तरह मनुष्य के हृदय में जितने भी गुण है, अगर वो सोई हुई अवस्था में है तो उससे क्या करना चाहिए, काम करवाना चाहिए। और काम करवा के ही तो उसको अपने गुणों की पहचान होगी, जिनके सहारे वो क्या करेगा, अपनी मुश्किलों को, अपनी समस्याओं को डट के सामना करके अपनी मंजिल जो है वो हासिल कर पाएगा। तो आपको शूरवीर कविता समझ में आई बच्चों, कैसी रही ये कविता? इस कविता में बस यही बताया है कि वीर पुरुष जो है वो संकटों से कभी नहीं घबराते हैं और अपनी बुद्धि, बल, धैर्य, इन सब के बल पर क्या करते हैं, मुश्किलों का सामना करते हैं। और इसके अलावा शूरवीरों के मुख पर कभी भी डर का भाव नहीं होता, वो कभी अपने मुख से उफ नहीं करते, मुसीबतों को देखकर कभी नहीं डरते, कभी नहीं घबराते। मुश्किलों से सिर्फ एक बार पार पा जाते हैं और फिर उससे पीछा नहीं छुड़ा पाते वो।
तो इनके लिए कुछ भी मुश्किल नहीं है, कोई भी इनके लिए संकट नहीं, कोई भी इनके लिए रुकावट नहीं, क्योंकि इनकी बुद्धि के सामने कोई नहीं टिक सकता। चलिए आइए फटाफट से प्रश्नों के उत्तर देख लेते हैं। विपत्ति में कौन स्थिर नहीं, अस्थिर नहीं होता? मतलब कौन नहीं विपत्ति में अपने आप को हिला पाता? वीर। विघ्नों को स्वीकार करने से क्या होता है? विघ्नों को स्वीकार करके व्यक्ति के इरादे और ज्यादा मजबूत हो जाते हैं, सुदृढ़ हो जाते हैं। कांटे से कवि का क्या तात्पर्य है? विपत्तियों के मार्ग से, मुसीबतों के रास्ते से। ठीक है, सारे बच्चों को क्या करना है? अपने लक्ष्य पर ध्यान देना है, साहसी बनना है, डरना नहीं है। अगर कोई गलत काम नहीं किया तो डरना नहीं है और दृढ़ निश्चय बना के पढ़ाई करनी है अपनी। विपत्ति में डर से कौन कांपता है? विपत्ति में डर से कायर कांपता है। क्यों? क्योंकि वो उसका सामना करने की हिम्मत ही नहीं रखता, असफल हो जाता है। विपत्ति आने पर शूरवीर क्या करते हैं? डट के सामना करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये आंसर आपको रिटर्न में दे दिया गया है। मनुष्य के सामने कब पर्वत भी डावाडोल हो जाते हैं। जब मनुष्य क्या करता है? हिम्मत से छाती ठोक कर ललकारता है तो कोई विपत्ति उसका रास्ता रोकने में समर्थ नहीं होती है, पर्वत डावाडोल हो जाते हैं। पत्थर पानी कैसे बनता है? जब मनुष्य साहस पूर्वक कार्य करता है, कुछ भी उसके लिए मुश्किल नहीं रह जाता। मनुष्य में गुण कैसे छिपे हैं? जैसे बत्ती में उजाला और मेहंदी में उसका रंग, यानी कि लालिमा। कविता कंठस्थ करनी है, रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है, तो रिक्त स्थानों की पूर्ति करके आपको दे दी गई है। सही विकल्प के सामने टिक का निशान लगाना है आपको। ये आप लाइंस जो है कंठस्थ मतलब याद कर सकते हैं और रिक्त स्थानों की पूर्ति स्पेलिंग जरा देखकर ही लिखिएगा अपनी बुक में। सही विकल्प के सामने टिक का निशान लगाना है। बहादुर व्यक्ति क्या नहीं खोते हैं? ऑप्शन है पूंजी, धैर्य और समय। तो अब तक बच्चों को पता चल ही गया होगा कि बहादुर व्यक्ति धैर्य कभी नहीं खोते। उजाले के लिए क्या करना पड़ता है? बत्ती जलानी पड़ती है। मानव की शक्ति के सामने सब कुछ संभव होता है। समानार्थक शब्दों को चुनना है बच्चों। राह को मग भी कहते हैं, रास्ता भी कहते हैं, जग को दुनिया भी कहते हैं और विश्व भी कहते हैं। पत्थर पाहन अश्म, नर मानव आदमी, पर्वत पहाड़ नग, रोशनी उजाला प्रकाश। विलोम शब्द चुनने हैं, विपत्ति का संपत्ति, मानव का दानव। तो सारे विलोम शब्द आपको जो है वो बॉक्स ऊपर जो बना हुआ है उसमें से सामने सही प्रकार से लिखकर दे दिए हैं, इन्हें आप देख लीजिए। थर्ड क्वेश्चन में दिए गए शब्दों को अर्थानुसार वाक्य में प्रयोग करना है। जैसे एक जग होता है बर्तन और एक होता है दुनिया, तो दोनों के अलग-अलग वाक्य आपको बना के दे दिए हैं। एक मग रास्ता होता है और एक मग मग्गा नहाने के लिए जिसका प्रयोग किया जाता है मग का, ठीक है, या फिर पौधों को पानी देने के लिए। पानी एक जल होता है और एक पानी चमक के लिए, कि इस माला के मोतियों का पानी उतर गया है।
क्वेश्चन नंबर फोर, दिए गए शब्दों को लिंग के अनुसार सही स्थान पर लिखें। तो स्त्रीलिंग वाले शब्द मैंने एक तरफ लिख दिए, पुल्लिंग वाले एक तरफ लिख दिए। अगर बच्चा कंफ्यूज हो रहा है कि स्त्रीलिंग पुल्लिंग कैसे पहचाने, तो मेरे चैनल पर अनुगूंज हिंदी पाठ्य पुस्तक ये प्लेलिस्ट मिलेगी आपको क्लास एट की, जिसमें आपको स्त्रीलिंग पुल्लिंग पहचानना सिखाया गया है। लिंग वचन कारक की वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगी, आप वहां जाकर देख सकते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, आपको आसानी से पता चलेगा कि स्त्रीलिंग की पहचान कैसे करनी है और पुल्लिंग की कैसे करनी है। बाकी इस वीडियो को अपनी पूरी क्लास के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। क्लास सेवन का, सॉरी Class 5 का सेवन चैप्टर लेकर मैं जल्दी ही आपके सामने आऊंगी। वृक्ष है तो हम हैं। बाकी बुक में कुछ चैप्टर अपलोड हो चुके हैं। क्लास सिक्स सेवन अमोली हिंदी पाठ्यमाला जो है वो अपलोडेड है चैनल पर, और एट की भी पूरी बुक अपलोडेड है। हाँ, कुछ अगर चैप्टर चेंज हुए हैं तो आप मेरी मेल आईडी पर उन चैप्टर्स को भेज सकते हैं, मैं आपको उनकी आंसर की प्रोवाइड जरूर करूंगी, पूरा चैप्टर जो है वो जरूर समझाऊंगी। कमेंट करते रहिएगा और अपना जो भी सजेशन होगा प्लीज मुझे बताइएगा जरूर। Okay, good bye students.